हैप्पी जन्माष्टमी टू एवरीवन। आज मैं आप लोगों के साथ सिंघाड़ा के आटा का हलवा का रेसिपी शेयर करूँगी, यानी चेस्टनट फ्लोर का हलवा का रेसिपी। ये हमारे कान्हा का फेवरेट है। तो इसके लिए मैंने एक पैन में घी लिया है और यहाँ बैंगलोर में आपको ये मार्केट में मिल जाएगा। अगर मार्केट में नहीं मिलता है तो आप ब्लिंकिट में देखना। ये आप देखो, चेस्टनट फ्लोर के नाम से मुझे ये पैकेट मिला है। इसमें सिंघाड़ा के आटा का हलवा का पाउडर रहता है और ये आपको कहीं भी स्टोर में मिल जाएगा। और अगर स्टोर में नहीं मिलता है तो आप ब्लिंकिट पे सर्च करना या जेप्टो पे सर्च करना, लिखकर चेस्टनट फ्लोर आपको ये मिल जाएगा। सिंघाड़ा का आटा भी लिखोगे तो मिल जाएगा। ये मेरा पैन, मैंने पैन में घी ले लिया है, घी गर्म हो गया है। अब इसमें मैं हलवा डालूँगी। अब ये जैसे ये गर्म होता है और गर्म होने के बाद ही हमें हलवा डालना है, ठंडा घी में नहीं डालना, ठंडे घी में नहीं। अभी ये देखो मैंने डाल दिया, आपको जितना चाहिए उतना, जितना बनाना है उसी हिसाब से आप डालना। और इसको हमें तब तक फ्राई करना है जब तक ये पूरे अच्छे से भूंज ना जाए। तो इसको एक साथ मिक्स करते रहना है। और मैंने इसको क, मैंने कलछुल यूज़ किया है। I don't know आपके यहाँ क्या कहते हैं, पर हमारे यहाँ इसको कलछुल ही कहते हैं। इसको मैं, मैंने कलछुल को इसलिए लिया है क्योंकि जब हम इसको फ्राई कर रहे होंगे तो इसमें छोटे-छोटे गोल गोल टाइप का हो जाता है, उसको हम इसके साथ मैश कर देंगे, जिस कारण से ये ओपन हो जाएगा और ये बहुत अच्छे से घुलेगा जब हम इसमें पानी और दूध डालते हैं। तो ये देखिए मैं इसको फ्राई कर रही हूँ जब तक ये हल्का ब्राउन ना हो जाए, यानी थोड़ा सा आपने सिंघाड़े का फल देखा होगा, यानी चेस्टनट का फल देखा होगा, तो जिस कलर का वो होता है उस कलर का ये हो जाएगा। देखो ये हल्का हल्का हो रहा है। अभी मैं आपको बताती हूँ, हमें ये 200 डिग्री में, यानी हमें जो हम, मैं इसको इंडक्शन पे बना रही हूँ, तो 200 डिग्री में हमें इसको ये करना है, फ्राई करना है और इसको चलाते रहना है, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाएगा। और ये जब तब तक चलाते रहना है जब तक हम इसमें पानी ना डालें। और ये देखो हम इसे फ्राई कर रहे हैं, ये अच्छे से फ्राई हो रहा है, ये हल्का हो गया। ये मैंने साइड में एक बॉल में पानी और चीनी का घोल होने के लिए छोड़ दिया है, वो घोल अपना रेडी होते रहेगा और ये जब तब तक हमें ये फ्राई करते रहना है। और जब वो पूरा घोल रेडी हो जाता है तभी हमें इसमें डालना है, और तब तक हमारा ये चेस्ट ब्राउन भी हो जाए। तो उसके बाद ये देखो नीचे चिपक रहा है, इसलिए आपको चलाते रहना है। ये मैं इसको चिप चला चला रही हूँ। और अभी पानी जो मैंने चीनी में डाला है वो मैं देखती हूँ घुला कि नहीं घुला। तो ये पूरे अच्छे से नहीं घुला है, तो हमें इसको भी अच्छे से मिक्स करना है। जितना अच्छे से मिक्स करोगे उतने अच्छे से पानी घुल में चीनी पूरा घुल जाएगा और तभी डालना है हमें। ये देखो हल्का घुल गया है और ये हमारा पैन, ये हलवा भी हमारा फ्राई हो गया है। ये देखो आप हल्का ब्राउन टाइप का हो गया है। तो इसमें अब हम पानी यूज़ कर सकते हैं, तो भी अभी थोड़ा सा और फ्राई करते हैं क्योंकि इसमें छोटा-छोटा आप देख रहे हो गोल टाइप का बन गया है, तो हमें उसको एकदम से हटा देना है कि नहीं जब ये पानी डालो तो वो एकदम सही से रहे। तो इसे हमें चलाते रहना है। और अभी देखो ये मिक्स हो रहा है, अच्छे से हो रहा है। अभी मैं इसमें पानी डाल रही हूँ और पानी डालते वक्त आपको इसको चलाते रहना है। और पानी डालने के बाद इसमें आपको दूध भी डालना है। जो चीनी पानी का घोल था उसको डालने के बाद आपको इसमें दूध भी डालना है, क्योंकि दूध तो कान्हा का फेवरेट है ना। दूध से चाहे आप उन माखन बनाओ चाहे कुछ बनाओ। तो ये देखो मैंने इसको अच्छे से घोल, अच्छे से मिक्स कर लिया। अच्छे से मैं इसको अभी क्या है, अभी पहले मैंने इसको फ्राई, हमें फ्राई करना था ना, अभी हमें इसे फ्राई नहीं करना है। और इसे तब तक मिक्स करते रहना है जब तक इसका ये जो गोल गोल है ख़त्म ना हो जाए। अब हमें इसे डीप फ्राई से हटाकर करी वाला ऑप्शन चूज़ करना है और करी वाले ऑप्शन में भी हमें 300 पे रखना है और इसको चलाते रहना है जब तक ये पूरे अच्छे से फ्राई ना हो जाए, क्योंकि हमें फ्राई ऑप्शन पे इसलिए नहीं करना है क्योंकि फ्राई ऑप्शन अभी हमें ज़रूरत नहीं है बिकॉज़ हमने पानी और दूध का मिश्रण इसमें डाला है। हमें इसे चलाते रहना है कि ये नीचे से चिपके ना और इसमें गोलाकार ना बन जाए और इसे अच्छे से मिक्स करते रहना है। और जब ये पूरे अच्छे से पक जाए, ये आप छोड़ दोगे तो नीचे से चिपक जाएगा, इसलिए आपको छोड़ना नहीं है, चलाते रहना है। ये देखो चलाते चलाते ये पूरा अच्छा से मेरा हलवा फ्राई हो गया है। अभी इसको हम अच्छे से मिक्स कर रहे हैं और ये और जितना आप मिक्स करना चाहो उतना अच्छा है, आपका हलवा रेडी हो जाएगा। और ये कान्हा का सिंघाड़ा का आटा का हलवा रेडी है। अब आप इसे सर्व करो। मैं इसको थोड़ा सा और चला लेती हूँ, बट आप इतना में भी बंद कर सकते हो, बट नहीं, ये ऑलरेडी हो गया। एंड आप इसको मिक्स कर लिया, इसको अच्छे से फ्राई कर लिया। अभी आप किसी को भी सर्व करो, ये बहुत ही यमी और टेस्टी है। Thank you and thanks for watching. आप मुझे बताओ आपको ये मेरा सिंघाड़ा के आटे का हलवा का रेसिपी कैसा लगा। थैंक यू. होप आपको भी अच्छा लगा होगा, क्योंकि ये कान्हा का फेवरेट है ना, तो आप भी इसे ट्राई ज़रूर करना। Thank you.